दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप वोल्सेलर ढूनना चाहते हो तो आपको वोल्सेलर कहां मिलेगा, कैसे मिलेगा और जो आप वोल्सेलर हैं वो जेन्यून है या नहीं है कैसे पता करें वो सब आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किसी भी बिजनेस को अगर आप स्टार्ट कर रहे हो अब चाहे वो मेनुफेक्टर हो या वो रिशेल हैं अगर आपको सही वालसर नहीं मिलेगा तो रडिमेट जो प्रोडक हैं वो आपको सही नहीं मिलेगी या जो रो मेटरल हैं वो आपको सही नहीं मिलेगा न सही रेट से म बात बात में हैं, पहली बात ये हैं, सबसे इंपोर्ट बात ये हैं, कि सही क्वालटी में, सही रेट में हमें माल मिलना चाहिए, तो माल खरीदने के लिए हमें सही होलसेल मिलना ये बहुत इंपोर्ट है, और दोस्तों में साथ मैं आपको यह भी बताऊँगा, कि जब मैंने spare part का business start किया तो मुझे wholesaler कहां और कैसे मिले वो भी मैं आपको बताऊंगे क्या तारीका था वो मैंने कैसे खो जा था बिल्कुल genuine wholesaler मुझे मिल गए थे मगर वो कैसे मिले वो भी आपको जानना बहुत जरूरी है आप इस type step ढूंड सकते हो आपको डूडने की कोशिस करने है एक बात मैं आपको यहां यह भी बताना चाहता हूँ कि अगर आप यह सोच रहे हो कि मैं YouTube में काफ़ी सारे वीडियो हैं वो में देख लूंगा और वहां से मुझे wholesale मिल जाएगा तो करिब करिब मेरे इसाब से आप 100% गलत है नहीं मिलेगा यहां वैसे बात मुझे बता रहा नहीं चाहिए क्योंकि यह तो भाई मैंने मेरे ही दंधे की जो पोल में खोल रहा हूँ मेरा सब कुछ बता रहा हूँ मगर बात यह हैं रही यह ली तो बिलकुल यह है क्योंकि यूटूब में कौन आएगा पहले बात अब यह सोचो कि यूटूब में कौन आदमी जो हैं वो वीडियो बनाने के लिए आएगा यूटूबर को अपने यह पांच जार दस जार रूपया देगा और अपने यह वीडियो आदा हैं यूटूबर को ताकि उनके दवारा उनका म now भी के तो इसका मतलब यह तो करीब नहीं है कि वे ए बड़ए हुआ हो ऐसा मैं इन्हें कहारा है को वो सब लोग में हैं वो भी मेете में सही तरी के से में में मगर वहाँ हैं मगर वहां ट्रेट में जो माल जो चाहिए आपको वह नहीं मिलेगा क्योंकि होलसेलर यूटूब में नहीं आते हैं यूटूब की तो बात छोड़ो बाकि जो वेबसाइट हैं जैसे कि इंडिया माथ हैं ट्रेडि इंडिया हैं जेस्टायल हैं वहाँ पर इनके एक पार नहीं है, क्योंकि इनका पास पन्सक्स नामर कुछ पर हो देखा है, र dishonor मैं हो मैं क होलाकर अन्हीं है फोल्ब जा रहा है,ीन मिज्ञ – अलमार कशा करना Toronto कीयो दोस्तों मैं आने वाले दिनों में, इक मैं ने छाता हूं, है आप मेरे साथ बाहbrar行 कूछ, इसमें आपको अभी आप अपना जो बिद्नेस वगरे सब कुछ कर रहे हैं वो दंदा वगरे वो तो आपको करते रहना है और साथ में आपको पार्ट टाइम इसमें काम करना है दिन में आदा करना है इनमें आपको इंकम बहुत कम होगी मगर बाद में आपको इंकम बहुत ज काम, अपनी उम्र, अपना स्टेट, अपना कौन सा सीटी हैं, वो, क्या पढ़े लिखे हो, कितने एक्सप्रिंस हैं, सब कुछ आपको लिखकर मुझे वाट्सअप कर देना है, आपका नमबर जो हो, मैं अपने पास शेव कर लूँगा, जैसे काम स्टार्ट होगा, तो मैं आ अभी आपको क्या करना है, के और अपना बायोड़ा जो है, वो मुझे भेजना है, मैं अपने इसाब से आपको बता दूँगा, अपना नमबर जो आपको चालू रखना है, इनको बंद नहीं करना, अगर बंद कर दोगे, तो फिर आपका मिल से कोई कौन्टेक्ट नहीं हो पहले जो नौर्बल फोन थे या जो टर्ट स्क्रीन वाले फोन थे, तो उस वक्त जो हैं, वो भाई, मैं स्पेर पार्ट बेचता था, अब बेचता था, इनसे पहले मैं आपको बताऊं कि मैं अपना जो फ्रेंड है, वो मोबाल रिपेरिंग का काम करता है, तो उसको दुक कर माल ला रहे हैं, और यहां पर बेच रहे हैं, और अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट कर रहे हैं, कुछ लोग मैंने के एक एक लाख, दो दो लाख भी कमा रहे हैं, तुम इसमें जा सकते हैं, यह बहुत ही बढ़ी अबिडने से, तो मुझे लगा कि हाँ यह बहुत कर लेक आँगा, और मुझे इन स्पेर पार्टों के बारे में कुछ जानकारी भी नहीं तो कौन कौन से स्पेर पार्ट खरीदू, मार्केट में कौन से चल रहा हैं, कौन से नहीं चल रहे, कुछ मुझे नहीं मालूब दा, तो मैंने सुचा कि जड़ू दिल्ली दो नहीं थो मेरे मित्र नोगों ने बोला कि हमारा मागल में भाइ रहते हैं जो सप्छाइड़ बेचते हैं वह दिली से बहुत ज्यादा कignantरी एंड में मेरे मित्र हम उस भाईके पास गए और में पहले दिन कोई की दस बाराजार खरिड़ा था उसमें मुझे बहुआ प्रोब्लम का नाम याद नेरी थे के CC कौन सा मैं इसमें CC आते थे, rec, Ringer आते थे छोटे चोटे माई की सब्साइव कुछ बेल्ट व्यक्yas कुछ कफिसरें पयर्ट परिदा और मार्केट ने मेचना शुरू कर दिया है मुझे उस वक 30-35% में मिल रहा था अब मैं हर बार यह सोच रहा था कि मुझे इनके पास सिमाल नहीं खरिदना चाहिए मुझे डायरेक्श इतर दिल्ली पहुंच जाना चाहिए और मुझे वहां सिमाल खरिदना चाहिए तो मैंने उनको कई बार पूछा कि अब दिल्ली यह जा रहा हो कभी कबर मुझे भी साथ में लेकर जाओ तो मैं भी देखूं कि दिल्ली में मार्केट कहुँ है कैसा मारकेट है मगर वो मुझे नहीं लेकर जा रहा था मना कर रहा था कि हाँ ले जाओंगा मगर बाद मेरी बाद को टाल रहा था तो क्योंकि उन्हें सोच रहे होते थे कि अगर मैं इनको साथ में ले गया तो वो अपने इसाब से माल लेना शुरू कर देगा और मेरे पास सकरिजना बंद कर देगा ये इनको डर था तो वो मुझे नहीं बता रहे थे इक बार भय क्यों हुआ कि इन्हों ने मुझे एक डायरी दी इतनी चोटी डायरी थी इनके उपर लास्ट में लिखा था करोल बाग डीली बस इतना लिखा था कोई mobile नम्र कोई address अपना mobile मे कुछ थे लिखा था और इनके उपर काफी सार जे बदा आलग आज़े प्लинки सEx दुकान का नाम है अब चलो मैं इनके पास से जाकर स्पिर पाट खरे भी लूँगा तो मैंने अपने मित्रों को बोला के भी माई मुझे दुकान का नाम तो मिल गया है और इनका जो मार्केट है वो करोल बाग में है और वो भी मैंने वेपरे का पास से सुना था कि करोल बाग तो ये सब मिल गया तो अब दिल्ली चलते हैं तो उस ने बोला कि देखो ये दुकान का नाम बेरी दुकान का नाम बड़ी तो एक भाई ने बुझे पुछा कि वहाँ पर एक बेंग था कि उसने बोला कि एक बेंग के पीछे जो है वह ये दुकान है तो भाई हम वहाँ पर वहाँ पर पहुंच गए और वहाँ दुकान जो हम को मिल गए उस दुकान के अंदर 6-7 लोगों का स्टाप था और उतने ही खरिदार भी थे जो लोग बैठे हुए थे अपने पास अच्छा कासा माल जो हो था दुकान बहुत बड़ी थी काफी सारा माल पड़ा हुआ था थोड़ा अस्तवस्त पड़ा हुआ था इतना बिलकुल जमाक नहीं रखा था कोई ऐसी वगर की इसमें कुछ सुविदा हैं आप ऐसा करो कलाना कोई बात नहीं हम दूसरे दिन के पास सले गए तो दूसरे दिन जो हो भी तीन-चार कस्टमर मेरे से पहले ओलड़ी आकर बैठे हुए थे मैं भी यहां गया और लगबग हम वहां पर तीन-चार घंटे बैठे और हमने वहां से स्पेर पार्ट लिय अलग-अलग टैप का स्पेर पार्ट लिया और वो जो भाई के पास से में माल खरिदा था इन से मुझे और 15-20 परसंट जो हो माल और मुझे वहां से सच्टा मिला तो कहने का मन्दम है कि मुझे यह वो स्पेर पार्ट वाला जो हो वरसली तो मिल गया अब हमने चाहिए थी एज़डी तो एज़डी के लिए जो हैं वो मेरा मित्रता इनको पता था हम उसने बोला कि एज़डी में दुकान है करोल बाग में वहाँ से हमको एज़डी मिल जाएगे हम वहाँ पर गए वो भी छोटी दुकान बार से देख थी तिमांगर अंदर बहुत बड़ी दुकान थी तो वहाँ से हमने हम एल्च ले लिए अब वहाँ से माल ले लिया और हम वहाँ से लेकर आ गए वैसे मिकाप कई बार दिली में फिर गया उनके पास से मैंने माल लिया इनका रेट सबसे कम था और माल बिलकुल जयनिन था एक भी प्रोडब्क में आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ था तो मतलब गई बिलकुल जैन्यून सप्लायर था जैन्यून होलसिलर था एक बात मैं आपको यह भी बता दूँ यह दोनों दुकान में से एक भी दुकान का वीडियो यूटूब में मैंने आज तक नहीं देखा क्योंकि बाई इनके पास क्या प्रॉफिट कम था मगर टर्न ओवर बहुत ज्यादा था अब इनके पास इतना टाइम नहीं था कि वह यूटूबर को बुला वे इनको पैसे दे और अपनी वीडियो को जहें वह सूट करवाए तो जो होलसिलर होते हैं वह करीब-करीब कर आपको यूटूब में तो नहीं यहां मिलते हैं ओनलाइव भी नहीं मेलते हैं मुझे जैसे ओफलाइव मिले वैसे आपको भी ओफलाइव मिलेगे, आपको क्या करना है मैं आपको एक और EXEMPEL देना चाहता हूं कि वह आपने यह सोचा कि चलो मुझे प्लाइवूड का business करना है कि मैं प्लाइवूड मंगा और आपने यहां जो वेपार हिंकों में बेचूंगा प्लाइवुड का मैंने बहुती बेस्ट वीडियो बनाए इनके लिंक मैं आपको पर आई बटन में दे दूँगा तो भई क्या करोगे आपकी भी आपने आसपास में जो लोग प्लाइवुड बेचते हैं इसकी दुकानों में आप जाओं अगर आप नौकर नहीं कर सकते हो तो सबसे अच्छा तो नहीं करो नहीं कर सकते हो तो क्या करना है कि दुकानों में जाना एक बार जाना दो बार जान हैं और दुकांदार को बोलना है कि दिखिए यह मारा रिष्टेदार है या प्रेंड है इनको अच्छा प्लाइवुड अब दिखा यह अच्छी रेट से बताइए आप एक दो कस्टमर को ले के जाओगे तो दुकांदार से आपका जो है रिष्टा बनेगा सबंद बनेगा यह आदमी बड़ा काम का है तो वह आपको भी चाय पानी पिलाएगा बैठाएगा थोड़ी दोस्ती करो दुकांदारों से और फिर आप इनको बता सकते हो कि भाईया मुझे प्लाइवुड का बिद्निस करना है यह होलसेल में मुझे प्लाइवुड खरीदनी है और बेच और यमुना नगर में प्लाइवुड की बड़ी से बड़ी फ्यक्टरियां। यह रियल में हैं और वहाँ से आपको प्लाइवुड मिल जाएगा तो दुकांदारों के पास से ही आपको हौलसेल का नाम मिलेगा अब आप सोचोगे यमुना नगर तो बहुत बड़ा है तो यमुना नगर में भी कौन वो बड़े सप्लियर है जिनके पास से जनियून डेट में हमें प्लाइवोड मिले गा तो वो भी आपको इन दुकांदार के पास से ही मिल जाएगा क्योंकि काफ़्ी सारे दुकानदार जो होते हैं उनको पता वहता है कि यमिना तो है और यमिना नागर में ये दो, तन पार्टी है जो बड़ी पार्टी है और जिसके पास से हमारा माल आता है क्योंकि देखो भले वो घारेक नहीं खरीद रहा है किशी थरड़ Pёнť के द्वार माल ला रहा है मगर इन पर कई बार नाम लिखके आ जाता है कई पर पिर उनकी टिठी जो वो साथ में आ आती है इनका एडर्स आ जा जा तो पता तो होता ही है कि ये 2-3 दुकान हैं या 2-3 व्यूआ है जहोंसे माल आ रहा है तो वो आपको नाम भी बता देगा तो आप उन नाम पर जाकर माल खरिब सकते हो अब यह जो वो जो नाम बताएगा वो दो नाम होगे या तिन नाम होगे इससे ज़्यदा नहीं होगे क्योंकि दो तिन होलसल हर चीज में होते हैं बाकर तो इनके नीचे काम करते हैं और इनके पास कोई time बगर नहीं होता है कि यह सब करें तो आपको अगर wholesaler चाहिए, सही wholesaler चाहिए तो आपको न यूटूब में इनको ढूड़ना है, न इंटरनेट पर ढूड़ना है, आपको ढूड़ना है अपने यहाँ जो local market है और जिस type का business करना चाहते हैं उस टैप के जो रिटेलर हैं आप इन से कॉंटेक्ट करों तो वहां से आपको ना मिल जाएगा कि यह माल कौन से आ रहा है और इनका होलसल कौन है हमारे यहां खटिया बनाने के दोरी बहुत काफ़ी बिगती है तो किसी आंइका बरे मौगा मगर उनको quantity इनकी बहुत छोटी वरती हैं इनको एक टन दो टन चाहिए तो वो direct महुआ से नहीं मंगवा सकते मगर इनको ये भी पतावाता है कि महुआ में कौन से बड़े होलसेल हैं जो बनाने वाले हैं जो बेचते हैं तो पता हर चीज़ का रीटेलर को ही मिलता है तो अब आपको अगर जैन्यूर होलसेल चाहिए तो आपको बहुत अच्छी प्यारे लगी होगी तो इस वीडियो में एक कमेंट आप जरूर कर देना अब भी मिलेंगे एक और ऐसे ही यूजबूल वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत